Hello students, only selection world में आपका स्वागत है। मैं संतोष कुमार आपके लिए आज एक महत्वपूर्ण क्लास ncert आधारित आपके साथ डिस्कशन करने वाले हैं। ऐसा क्या है हमें ncert पर डिस्कशन करना चाहिए और हमारे लिए यह कैसे महत्वपूर्ण हो जाता है? तो हमारे लिए ये दो बातें बहुत महत्वपूर्ण है। पहला, ncert को हम समझे कैसे, क्या है ncert, हम इसका प्रयोग कैसे करें, इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। ये किसी भी छात्र के लिए यक्ष प्रश्न जैसा होता है। अक्सर एग्जामिनेशन में वैसे प्रश्न जो दुरूह से लगते हैं, काफी टिपिकल, एक डिफरेंट एंगल में पूछा जाने वाला प्रश्न। और सब बच्चे ncert को गंभीरता से लेते हैं। इसके लिए वो उनके पास कई सारे ncert आधारित गाइड मार्केट में अवेलेबल और उनके भरोसे भरोसे उन्हें ऐसा महसूस होता है कि एक बड़ी सफलता हासिल की जा सकती है। कुछ लोग हासिल करते भी हैं, लेकिन अब जैसे एग्जामिनेशन में गवर्नमेंट ने प्लान किया है, आप किताब तक, आपकी किताब तक पहुंच बने, आप किताब खोलकर पढ़ें। और ऐसे में सरकार ने आपके लिए हूबहू ncert आधारित प्रश्न एग्जामिनेशन में पूछने की एक नई परंपरा शुरू हुई है। ऐसा नहीं है पहले नहीं पूछा जाता था, पूछा जाता था, लेकिन इस बार 2023 में आप देखेंगे ncert पे विशेष बल दिया गया है। और इसके मद्देनजर हमने भी ncert पर अपने बच्चों के साथ ncert पर डिस्कशन के लिए हमारी टीम तैयार है। ncert का पहला हिस्सा क्लास 6 हम आपके साथ आज डिस्कशन करने वाले हैं। सबसे पहली बात, ncert को हम पढ़े कैसे, ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है समझना। तो ncert पढ़ें कैसे, अगर आप हमसे ये सवाल करते हैं तो हम आपसे दो बात कहना चाहेंगे। क्या क्या? पहला, ncert को समझने के लिए हमें चित्र और मानचित्र का सहयोग लेना चाहिए। ncert को समझने के लिए हमें चित्र और मानचित्र का सहयोग लेना चाहिए। दूसरा, हमें कलर का इस्तेमाल, कलर कोडिंग का को पहचानने की क्षमता रखनी चाहिए। पहला हमने क्या कहा, चित्र और मानचित्र को पहचानने की क्षमता, और दूसरा कलर कोडिंग। कलर कोडिंग का अर्थात क्या है, आप देखेंगे यहाँ पे, आप देखेंगे कलर कोडिंग।
ये कलर कोडिंग ब्लू कलर में ये आपको दिया हुआ है और ये यहाँ पे लिखा है क्या, कब, कहाँ और कैसे। ये आपके लिए ब्लू कलर में है। वहीं आप देखेंगे ये ये लाइन, हेडिंग लाइन भी आपका ब्लू कलर में है। और लेकिन आप देखेंगे ये पूरा का पूरा आपके लिए एक डिफरेंट कलर में आपके पास है। तो ये आपके लिए ऐसे जहां पे परिभाषाएं गढ़ी जा रही हैं वहां आप देखेंगे समथिंग इस तरह के कलर आपको एनसीईआरटी में आपको मिलेगा। और वहीं आप जब देखेंगे आप, आपके लिए परिभाषा गढ़ना आप एक ब्लॉक में आप देखेंगे, वहीं आपके लिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के लिए आपके पास ये मानचित्र, मानचित्र, चित्र आपने देखा। यहाँ पे हम बार-बार ये चीजें एनसीईआरटी पढ़ने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, फिर से दोहराएंगे। चित्र, मानचित्र, चित्र, मानचित्र, और हमारे लिए ये इस तरह के इमेज, ये आप जो इमेज देख रहे हैं ये हमारे लिए महत्वपूर्ण होगा एनसीईआरटी। इमेज, इमेज, चित्र, और हमारे लिए अलग-अलग हिस्सों में ये देखें ब्लॉक में किया वो कलर कोडिंग में, ये ब्लॉक में हमारे लिए कुछ इंफॉर्मेशन है, जानकारी है। आप यहाँ पे देखें उपयोगी शब्द, उपयोगी शब्द स्पष्ट यहाँ पे लिखा हुआ है एंड इसको इसने क्या किया है, अलग से कलर कोडिंग है। ओवरऑल आप यहाँ पे देखें कुछ महत्वपूर्ण तिथियां, तिथियां और इसे भी एक अलग, अलग कलर कोडिंग में इसे रखा गया है। अर्थात हमारे पास फिर से हम चलेंगे तो हमें एनसीईआरटी को समझने के लिए तीन बातें बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। पहला चित्र, चित्र इमेजेस, दूसरा मानचित्र आपके लिए, और तीसरा कलर कोडिंग, ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। फिर हम इसे और चीजों को समझने के लिए क्या करेंगे, इंफॉर्मेशन इसमें बहुत सारे हैं, अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग जानकारियां हैं, उन जानकारियों को भी एक जगह संग्रहित करेंगे, उसे एक जगह इकट्ठा करेंगे। कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट ऐसे ऐसे चीजों को समझने के लिए इतिहास की शब्दावली भी गढ़ी गई है, उन इतिहास की शब्दावलियों को भी हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा आपसे यह उम्मीद की जाती है कि जब आप एनसीईआरटी को पढ़ें उन्हें आप याद करते भी चले जाएं और उसे अपने समूह के साथ चर्चा भी करें और जिन पे आप चर्चा करते हैं उसे करके भी देखें। और आपसे तीन बातें यहाँ पे क्या हो जाता है, एनसीईआरटी आपसे क्या चाहता है, पहला आप चीजों को थोड़ा सा आप इमेज बेस्ड, इमेज बेस्ड कल्पना करें, आप थोड़े से चीजों को खंगालना प्रारंभ करें और आपस में चर्चा करें, चर्चा का परिणाम क्या है उसे करके भी देखें। अर्थात यह क्रियात्मक है, एक्शन में है, एक्टिविटी बेस्ड एनसीईआरटी है।
और हम आज के क्लास का हम प्रारंभ करेंगे और आप एनसीईआरटी पढ़ते समय आप तीन बातों को ध्यान रखेंगे। मैंने स्पष्ट किया है आपको, तीन बातें हमारे लिए क्या महत्वपूर्ण होगी। पहला आपके लिए चित्र मानचित्र और को, कलर कोडिंग, ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और जहां जहां पे महत्वपूर्ण जानकारी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मिलेगा उसे भी हम संग्रह करते चले जाएंगे। ये हमारे लिए बहुत जरूरी हो जाता है मेरे छात्र। और आज हमारे अतीत का जो हमारा पहला अध्याय है, अध्याय नंबर एक, अध्याय नंबर एक, अगर आप इसे गंभीरता से लेंगे तो आपके लिए बहुत आसान होगा चीजों को समझना। फास्ट मोड में हम डिस्कशन करेंगे। हमें उम्मीद है जिन वो बच्चे जो यूपीएससी या bpsc या यूपीपीसीएस या फिर अन्य एग्जामिनेशन, बिहार एसआई जैसे एग्जामिनेशन, वो बच्चे जो लगातार एग्जामिनेशन दे रहे हैं और उन्हें प्रश्न नहीं मिल पाता है, उन्हें लगता है ये प्रश्न कहाँ से आ रही है, इन प्रश्नों का आधार कैसा होगा, कहाँ से ये पूछा जा रहा है। ऐसे में आपको समझने के लिए ये क्लास बहुत महत्वपूर्ण होगा। तो आज का क्लास का पहला अध्याय, पहला अध्याय, अध्याय नंबर एक, अध्याय वन हमारे पास यहाँ पे है। देखेंगे प्रारंभिक कथन, यहाँ पे क्या है प्रारंभिक कथन, क्या कब कहाँ, क्या कब कहाँ और कैसे, क्या कब कहाँ और कैसे, what when where how, what when what when where how, आपके लिए ट्रिपल डब्ल्यू एंड हाउ ये आपके लिए है। और यहाँ पे what when where how, यही ये वो कहानी है मेरे प्यारे छात्र जहां आपको एनसीईआरटी सोचने पर मजबूर करता है, आपके लिए क्रियात्मक हो जाता है, आपके लिए एक्टिव मोड में हो जाता है। अवेयरनेस, आप एग्जामिनेशन में आपसे जनरल अवेयरनेस क्या है, ये जनरल अवेयरनेस स्टैटिक्स आप समझते हैं, बट जनरल अवेयरनेस क्या है आपके लिए? जनरल अवेयरनेस को समझने के लिए हमारे पास आज पूरा का पूरा मौका है। और इसे समझने के लिए सबसे पहले लेंगे राशिदा का सवाल। एक बच्ची है, ये बच्ची कौन है? ये राशिदा है। राशिदा आपसे प्रश्न पूछती है, क्या है? राशिदा बैठी अखबार अखबार पढ़ रही थी, एक न्यूज़पेपर इसके पास है। अचानक उसकी निगाहें एक सुर्खी पर पड़ी, अचानक उसकी निगाहें एक सुर्खी पे पड़ी। सुर्खी क्या है यहाँ पे देखेंगे, क्या है? सौ साल पहले। सुर्खी क्या है देख पा रहे होंगे आप, स्पष्ट दिखे, हमारा ऐसा प्रयास है। क्या है सुर्खी आपने देखा, देखा सौ साल पहले। क्या है सुर्खी? सौ साल पहले।
सौ साल पहले। वह सोचने लगी कि यह कोई कैसे जान सकता है कि इतने वर्षों पहले क्या हुआ था। आप इसे समझेंगे, यहाँ पे लिखा गया है अखबार में, कहाँ इसने पढ़ा है सौ साल पहले? न्यूज़पेपर में। अब ऐसे में वो बच्चे जो क्लास वन यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या वो बच्चे जो अन्य अन्य पीसीएस अलग अलग सरकार गवर्नमेंट एग्जामिनेशन में अलग अलग राज्य सरकार के एग्जामिनेशन के लिए वो अपने आप को तैयार कर रहे हैं और ऐसे में उनके लिए उनको पता है न्यूज़पेपर कितना इंपॉर्टेंट है, न्यूज़पेपर का क्या एंगल होगा। और यहाँ पे स्पष्ट रूप से कहा गया है राशिदा के हाथ में क्या है, समाचार पत्र है, और राशिदा क्या देख रही है, सौ वर्ष पहले। तो अगर आप द हिंदू के द हिंदू लगातार आप पढ़ते हैं तो वहां पे दो कॉलम आपको कंटिन्यू मिलता है, मंडे टू फ्राइडे सौ साल पहले, और एक कॉलम मिलता है पचास साल पहले। वहीं हिंदी के समाचार पत्र अगर हिंदुस्तान पढ़ते हैं तो आपको मिलता है पचहत्तर वर्ष पहले। तो आपके लिए तीन एंगल आपको पूरा मिल जाता है, सौ, पचास और सौ, पचहत्तर और पचास के तीनों एंगल मिल जाते हैं। फिर यहाँ पे क्या वह सोचने लगी, यह कोई कैसे जान सकता है इतने वर्ष पहले क्या हुआ था, कैसे जाना जा सकता है। आज आपके पास इंफॉर्मेशन के कई माध्यम हैं। आज जब चार जनवरी 2024 को मैं इस वीडियो को आपके लिए प्रेजेंट कर रहा हूं, तो ऐसे में 4 जनवरी 1924, पूरे 100 साल पहले 4 जनवरी 1924, आज जब 4 जनवरी 2024 में है और आज के ही दिन लेनिन, लेनिन हार्ट अटैक की वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है। कब होती है मृत्यु? 4 जनवरी 1924। तो ये हमें जानकारी कैसे मिलता है? ये हमें जानकारी न्यूज़पेपर से मिलता है। और हमें यहाँ पे क्या है, तो हम देखेंगे 4 जनवरी 1924 लेनिन, लेनिन हार्ट अटैक से इनकी मृत्यु हो जाती है। और यहाँ पे लेनिनवाद, लेनिनवाद का एक, एक कॉन्सेप्ट जिन्होंने दिया, यहाँ पे आप एक थम सा जाता है, वो अस्तित्व रुक सा जाता है और हमें मौका देता है लेनिनवाद को समझने का। मार्क्सवाद को एक नए तरीके से गढ़ने का काम रूस में किसी ने किया तो लेनिन, लेनिन ने किया। एक साम्राज्यवाद के खिलाफ एक कॉन्सेप्ट जिसने दिया और सर्व, सर्वहारा वर्ग के लिए जिन्होंने अपने कौन से विचार रखे, लेनिन है। और लेनिन के लिए हमारे लिए फिर यहाँ पे महत्वपूर्ण। तो ये पैराग्राफ मैंने दो बातें कही हैं। पहला, राशिदा अखबार पढ़ रही है और अखबार में सुर्खी क्या है, सौ साल पहले। और मैं भी जब आपसे क्लास ले रहा हूं तो सौ साल पहले चार जनवरी 1924 कौन, लेनिन हार्ट अटैक की वजह से वो दुनिया से चले जाते हैं। और यहाँ पे हमें मौका मिलता है लेनिनवाद को समझने का। मार्क्सवाद की एक विचारधारा की परंपरा जो 4 जनवरी 1924 को समाप्त हो जाता है और फिर हमारे लिए सर्वहारा वर्ग के बारे में उन्होंने जो विचारधारा दी समझने का मौका देता है। फिर फिर हमने आपको कहा कि 100 साल पहले जानने का सोर्स क्या है, द हिंदू। द हिंदू के दो कॉलम कहां से क्या क्या होते हैं, वहां से आपको 100 साल पहले और 50 साल पहले की दो बातें आपको द हिंदू से आपको देखने को मौका मिलता है। तो अखबार से भी आप इन चीजों को समझ पाते हैं और आपके लिए जनरल अवेयरनेस के वो छात्र जो भी क्लास वन, क्लास टू या क्लास थ्री और एग्जामिनेशन की परीक्षा की तैयारी करते हैं, उनके लिए न्यूज़पेपर कैसे काम का होगा मैंने क्लियर कर दिया है। वहीं अगर आप आगे बढ़ेंगे तो आप जानेंगे कैसे पता लगाएं, कैसे पता लगाएं। हाँ सवाल है कैसे पता लगाएं, कैसे पता लगाएं। तो आपके पास यहां फिर ncert आपके पास मौका देता है आपको जानने का कैसे पता लगाएं 4 जनवरी 1924 100 साल पहले क्या हुआ था। तो हमारे पास यहाँ पे तीन ऑप्शन है जानने के लिए मेरे छात्र। क्या है यहाँ पे देखें, रेडियो, क्या है रेडियो, यहाँ पे रेडियो, तो कौन सा रेडियो आप सुन सकते हैं, ऑल इंडिया रेडियो सुन सकते हैं, ऑल इंडिया रेडियो सुन सकते हैं, और क्या सुन सकते हैं, बीबीसी सुन सकते हैं, क्या सुन सकते हैं, बीबीसी सुन सकते हैं। और इसके अलावा कुछ सुनते हैं तो वो आप अपने रिस्क पे सुने, आप आपके लिए और दुनिया में बहुत कुछ सुनने के लिए है, आप सुने। बट आपके लिए पहला आपको क्या कहता है, रेडियो। दूसरे में आपके लिए क्या है यहाँ पे, टेलीविजन। दूसरा क्या है आपके लिए, टेलीविजन। अब टेलीविजन में क्या सुने, तो टेलीविजन में आप, आ, आप सुन सकते हैं संसद टीवी सुन सकते हैं, आपके लिए संसद टीवी ऑप्शन आता है, संसद टीवी। इसके अलावा आप क्या दूरदर्शन में समाचार सुन सकते हैं, और इसके अलावा क्या सुन सकते हैं, टेलीविजन अगर आप देखते हैं तो अब इसके अलावा अगर आप कुछ देखते हैं तो वो अपने आप रिस्क पे देखते हैं। बट आपके लिए क्या देखना अनिवार्य है यहाँ पे, अगर आप एग्जामिनेशन के लिए, अगर आप अभ्यर्थी हैं क्लास वन क्लास टू या किसी और एग्जामिनेशन के लिए अपने आप को तैयार करते हैं, तो आपके लिए सुनना महत्वपूर्ण हो जाता है रेडियो, देखना महत्वपूर्ण हो जाता है टेलीविजन। तो टेलीविजन में आप देखेंगे संसद टीवी और वहीं दूरदर्शन के समाचार, और वहीं आप सुनना अगर आप चाहते हैं ऑल इंडिया रेडियो सुने और बीबीसी सुने। वहीं एक और कहता है, क्या कहता है, फिर अखबार पढ़ सकते हैं। अखबार यहाँ पे क्या है, आप देखें यहाँ पे आपके लिए तीन ऑप्शन है, पहला रेडियो, दूसरा आपके लिए क्या है टेलीविजन, तीसरा क्या है आपके लिए अखबार। तो आप यहाँ पे देखें क्या आपको मिला, टेलीविजन, अखबार और रेडियो। आपके पास तीन सौ स्रोत है। क्लियर हुआ मेरे छात्र? क्लियर कर लीजिए। जहां पे तनाव है, जहां पे विवाद है, और वही आपके लिए एग्जामिनेशन के लिए क्वेश्चन बनता है।
फिर से अपने एक कॉलम पे आते हैं, क्या यहाँ पे यह जानने के लिए, यह जानने के लिए कि पिछले साल क्या हुआ था, तुम किसी ऐसे व्यक्ति से बात कर सकते हो जिसे उस समय की स्मृति हो। अब आपको क्या कहता है, चर्चा परिचर्चा पे आपको ले जाना चाहता है, चर्चा और परिचर्चा पे ले जाना चाहता है। तो चर्चा परिचर्चा के कई सारे कार्यक्रम आप संसद टीवी में आप सुन सकते हैं, जहां पे आपको पुराने समय के 25 साल पहले 1999 अटल बिहारी वाजपेयी के समय में आप इस यहां तक आप जा सकते हैं, या 11 मई 1974 50 साल पहले जिनकी उम्र 75 साल होगी वो आपको बता पाएंगे इंदिरा गांधी के समय पूरे 50 साल पहले पर प्रथम परमाणु परीक्षण के समय क्या स्थितियां बनी थी। या जब आप 1999 में जाएंगे कारगिल का कहानी आप समझ पाएंगे या परमाणु परीक्षण समझ पाएंगे, उस समय हमारे देश पर किस तरह के अमेरिकन ने प्रतिबंध लगाया था और फ्रांस ने हमें सपोर्ट किया, और फ्रांस के संबंधों को हम फिर हम आपको थोड़ा एक्स्ट्रा लेकर जा रहे हैं, इसके लिए प्लीज थोड़ा ध्यान देंगे। हम भारत और फ्रांस अपने संबंधों का पच्चीसवां वर्षगांठ मना रहा है, अपने संबंधों का पच्चीसवां वर्षगांठ मना रहा है, टाइम है पच्चीसवां वर्षगांठ मना रहा है। और यही 25 आपके लिए एग्जामिनेशन में 26 जनवरी 2024 जब फ्रांस के राष्ट्रपति हमारे पास गणतंत्र दिवस के कार्यक्रम में अवेलेबल होंगे और वहां पे आपके लिए एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाएगा। वहीं आप देखें, आपके लिए मैंने तीन बातें स्पष्ट की है, हमें कहां कहां से स्रोत मिलता है, रेडियो, टेलीविजन और अखबार, ये तीन स्रोत हैं हमें जानकारी के। और इन्हें पकड़ने के लिए हमें क्या चाहिए, टाइम चाहिए। एग्जैक्ट टाइम कैलकुलेशन भी मैंने करके बताया है आपके लिए। अब देखेंगे, आज से पूरे 50 साल पहले एक फिल्म आई थी, फिल्म था रोटी कपड़ा और मकान, रोटी कपड़ा और मकान, डायरेक्टर मनोज कुमार, मनोज कुमार अमिताभ बच्चन की एक फिल्म, जबरदस्त फिल्म, कौन, रोटी कपड़ा और मकान। और हम यहाँ पे रोटी कपड़ा और मकान का विश्लेषण करेंगे जो 50 साल पहले 1974 में आई थी, 50 साल पहले 1974 में आई थी रोटी कपड़ा और मकान। जो लोग यहाँ पे देखेंगे अतीत के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है, जी जाना जा सकता है, तो कैसे जाना जा सकता है, क्या जान, क्या खाते थे, यहाँ पे हमारे पास डिस्कशन का क्या है, क्या खाते, क्या खाते थे, कैसे कपड़े, कपड़े, कैसे कपड़े पहनते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, फिर कैसे घरों में रहते थे, घर, ये हमारे पास आप देखेंगे यहाँ पे खाते, रोटी, कपड़ा और मकान, घर, तीन बातें यहाँ पे दिमाग में आपका बैठा, आप इसे याद रखें, रोटी और कपड़ा, ये तीन पैटर्न आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमें ये इनके बारे में आप जान सकते हैं, कैसे जान सकते हैं, इसी को समझने का हमारा ये चैप्टर वन का पैटर्न हमें खोल रहा है। तीन बातें, रोटी कपड़ा और मकान को हमें समझना है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन मार्क के साथ, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन मार्क के साथ। क्या है कि हम आखेटकों।
आखेटक क्या होता है? शिकारी, हंटर्स, हंटर्स। पशुपालक, पशुपालक कौन है? कृषक, कृषक, शासक, व्यापारी, पुरोहित, शिल्पकार, कलाकार, संगीतकार, वैज्ञानिक। ये क्या है? ये समाज के विंग हैं, हमारा, हमारा हिस्सा है, हमारे पार्ट हैं। और ये अब से नहीं, पुरातन काल से, एंशिएंट टाइम से ये हमारे साथ हैं। और ऐसे में हमारे पास अगर ये एंशिएंट टाइम से हमारे साथ हैं तो हम इनके बारे में जानेंगे भी। जब हमारे पास, तो जहां पे साक्ष्य है, जहां पे प्रमाण है, वही हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। जहां पे साक्ष्य है, जहां पे प्रमाण है, वही हमारे एग्जामिनेशन के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। तो साक्ष्य में ढूंढेंगे आखेटक, आखे, आखेटक, शिकारियों, हंटर का साक्ष्य हमें कहां से प्राप्त मिल, प्राप्त होता है, पशु, पशुपालकों का साक्ष्य कहां से प्राप्त होता है, कृषकों का साक्ष्य कहां से प्राप्त होता है। कृषक, अगर आप सिर्फ आप उत्पादन करते हैं और, और आप अपने लिए ही सिर्फ उत्पादित, उत्पादन की प्रक्रिया में संलग्न हैं और आपके पास कुछ बचता नहीं है, तो आपके पास प्रमाण भी नहीं है। लेकिन अगर आप समूह में उत्पादन करते हैं, समूह में आप उन चीजों का संग्रह करते हैं और समूह में आपका वितरण होता है, तो अपने आप में ये एक, अ, स्पेशल पैटर्न खोलता है। ध्यान से देखिए, ncert का क्लास 6 का पहले चैप्टर का बुक है, लेकिन आपके लिए इतिहास बदलने वाला ये क्लास होगा, आप इसको समझिएगा। दूसरा, यहाँ पे शिकारी, यहाँ पे दौड़ है, शिकार अगर हो रहा है तो दौड़ है, और वहीं पे जब आप पशुपालक बनते हैं तो वो जिनके पीछे आप दौड़ रहे थे अब आपके नियंत्रण में है। गाय, बकरी, भैंस, कुत्ता अब आपके नियंत्रण में है। मतलब ये शिकार के लिए भी अब आपके लिए एक पशु की सहायता हो रही, कुत्ता जो आपके शिकार में है, गाय जो आपके लिए दूध का, आपके लिए भोजन का कारण है, कृषक जो आपके लिए अनाज का कारण बनता है, वहीं शासक जो अपने शासक और शासक एक पू-, पूरा वर्ग, शासन शासक वर्ग जो आपके लिए एक प्रक्रिया है जिसमें सिपाही है, एक तंत्र है, मंत्री है और राजा है, एक तंत्र है जो आपकी सुरक्षा और आपके लिए सुरक्षा प्रदान एक कवच का रूप का, का काम करता है, वो शासक। व्यापारी जो लेन देन की प्रक्रिया में सम्मिलित है, इसकी सहभागिता कैसे है लेन देन की प्रक्रिया में, जिसकी भागीदारी है वो व्यापारी है। तो हमें जहां व्यापारियों का अगर हमें जानकारी मिलता है वो भी महत्वपूर्ण हो जाता है। वहीं पुरोहित, ये पुरोहित जो आग की रक्षा करने का काम करता है, एक जगह बैठा हुआ है, एक जगह वो बैठा हुआ है और वो क्या करता है, आग जो आ-, अग्निकुंड है उसके आसपास वो बैठा है और आग को वो डिस्ट्रीब्यूट करता है जिसे वास्तव में आग चाहिए। हाँ, घर में आग का बहुत सारा महत्व है, भोजन बनाने में या फिर भोजन बनाने के अलावा अभी जब ठंड का ठंड का दिन है तो ऐसे में आप देखेंगे आ, उनको हाथ पैर को थोड़ा गर्म करने में तो ऐसे आग का हमारे लिए जीवन में पुरातन काल से इसका महत्व एंशिएंट टाइम से महत्व रहा है और अग्नि की रक्षा करने का काम कौन करता है? करता था पुरोहित। तो हमें यहाँ पे इंटेलेक्चुअल एक इंटेलेक्चुअल वर्ग पुरोहित के बारे में बात करेंगे। शिल्पकार, अगर आप देखेंगे कपड़े के निर्माण में भागीदारी, कपड़ा जहाँ पे एक बुनाई की प्रक्रिया होती है, जहाँ पे आप आ, मकान निर्माण की प्रक्रिया जहाँ पे एक गंभीर कला की आवश्यकता थी कला वह जिसे बार बार दोहराया जाए और जिसे सीखा जाए उन कलाकारों के बारे में भी हमें हमें यहाँ पे जानकारी मिलता है। संगीतकार संगीत का अभ्यास करने वाले वो कलाकार जो समाज को मनोरंजन देने का काम कर रहे थे वो भी हमारे पास यहाँ पे है। नए नए गतिविधियों में नई नई बातों को आपके सामने रखने वाले यहाँ पे वैज्ञानिक भी आपको मिलते हैं वैज्ञानिक। तो आप यहाँ पे देखेंगे हमारे पास फिर से एक बार रिवीजन आखेटक हैं पशुपालक हैं कृषक हैं शासक हैं व्यापारी हैं पुरोहित हैं शिल्पकार हैं कलाकार हैं संगीतकार हैं और वैज्ञानिक हैं जो आपको उस समय के जीवन के जानकारियों को हासिल करने में सहायक होंगे। और ऐसे में आप यहाँ पे आप देखेंगे उस समय बच्चे कौन कौन से खेल खेलते थे कौन कौन सी कहानियां सुना करते थे कौन कौन से खेल करते आपको खेलों के बारे में भी सिंधु सभ्यता के काल में बच्चों के खिलौने हमें प्राप्त होते हैं उन खिलौनों के बारे में भी आपको जानने के लिए कहता है। वहीं अगर आप अगर आप अगर आप एग्जामिनेशन की तैयारी में हैं और किसी भी तरह की एग्जामिनेशन में तैयारी कर रहे हैं आज से पच, आज से ढाई सौ साल सॉरी आज से डेढ़ सौ साल पहले आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कुछ खेल। और खेल कौन सा है? बैडमिंटन। और बैडमिंटन डेढ़ सौ साल पहले पूरे डेढ़ सौ साल पहले इंग्लैंड में पहली बार बैडमिंटन खेली जाती है। तो जानना है हमारा काम ढूंढना है जहां से हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट जनरेट होता है। फिर हम देखेंगे हमने पहले ही आपसे कहा हमारे लिए क्या चित्र और मानचित्र उपयोगी है। तो पहले वाले में राशिदा का आपने चित्र देखा वहीं अब आपके दूसरे हिस्से में कौन आ जाता है? लोग कहाँ रहते थे? हमारा सवाल है लोग कहाँ रहते थे? कहाँ रहते थे? जंगलों में रहते थे, नदी के किनारे रहते थे। हाँ नदी के किनारे रहते थे। अब बड़ी नदियों के किनारे रहते थे, छोटी नदियों के किनारे रहते थे, रिफ्ट घाटी वाली नदियों में रहते थे या फिर मैदानी नदियों में रहते थे। आप तय करेंगे, आपको इसे सोचना है। एनसीईआरटी आपको क्या मौका देता है? चिंतन करने का मौका देता है, आपको मेंटल एक्सरसाइज करने का मौका देता है। लोग कहाँ रहते थे, हमारे लिए एक सवाल है। आपके लिए मात्र एक नदी का उदाहरण दिया गया है यहाँ पे, कौन सा वो नदी है? आराम से चलेंगे क्लास को, आराम से। मानचित्र एक, मानचित्र एक हम देख लेंगे पहले मानचित्र एक क्या है, फिर आगे बढ़ेंगे। मानचित्र।
यहाँ पे मानचित्र है आपके लिए, मानचित्र, ये मानचित्र एक है, यहाँ पे लिखा हुआ है मानचित्र एक, उपमहाद्वीप का प्राकृतिक मानचित्र है, एक ऐसा है नेचुरल, नेचुरल मैप है ये हमारे पास। और यहाँ पे आपके लिए पूरी नदियों की कहानी दी हुई है। तो नदियों की कहानी आप यहाँ पे देखेंगे, इस हिस्से में आप जाएंगे तो सिंधु और उनकी सहायक नदियां, ब्रह्मपुत्रा उनकी सहायक नदियां, गंगा और उनकी सहायक नदियां, और नीचे में नीचे अगर आप जाएंगे तो आपको फिर दो हिस्सों मिलेगा, एक पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां, दो नदी आपके, ऐसा तीन नदी है, माही, माही नर्मदा और ताप्ती, माही नर्मदा और ताप्ती जो पूर्व से पश्चिम अरब सागर में मिलने वाली तीन नदियां, और फिर ये आपके लिए पश्चिम से पूरब की ओर बहने वाली प्रायद्वीपीय नदियां, कौन? गोदावरी, कृष्णा, तुंगभद्रा, पनेर या कावेरी, ये फिर आपके पूर्वी घाट की नदियां, पश्चिम घाट की नदियां, और हमारे पास यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा की ब्रह्मपुत्रा की चैनल की नदियां, गंगा और यमुना की यहाँ पे सहायक नदियां, और दक्षिण से उत्तर के बहने वाली नदियां, और यहाँ पे आपके लिए आ, आ, सिंधु नदी और उसकी छह सहायक नदियां, पंजाब की पांच नदियां। ये ओवरऑल हमारे पास प्राकृतिक उपमहाद्वीप कहाँ पे है, ये मानचित्र कैसा है, उपमहाद्वीप के बारे में है। यहाँ पाकिस्तान के बारे में भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये पूरा पूरा जो हमारा उपमहाद्वीप है इसके बारे में प्राकृतिक ये चित्र है। और आपसे ये क्या कहता है कि आप सिर्फ और सिर्फ फिलहाल क्या आपका ध्यान कहाँ जाना चाहिए, नर्मदा नदी, एक एक करके आपको समझाने की कोशिश है। फिलहाल यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ नर्मदा नदी के बारे में आपको चर्चा करता है। क्या चर्चा करता है, आप तत्काल आप किसी और नदी पे चर्चा ना करें, सिर्फ और सिर्फ आपसे क्या कहा जा रहा है, नर्मदा नदी पे आप नोट बनाएं। और हम यहाँ पे चलते हैं, क्या देखते हैं, आपसे कहा गया है नर्मदा नदी का पता लगाओ। लगाते हैं भाई नर्मदा नदी का पता। कई लाख वर्ष पहले से लोग इस नदी तट पर रह रहे हैं। अच्छा, कई लाख वर्ष पहले से रह रहे हैं, इंफॉर्मेशन एनसीईआरटी हमें देता है। तो अगर आपसे एग्जामिनेशन पूछ ले आपसे कि नर्मदा नदी, नर्मदा नदी के तटों के आसपास हमें आ, हमें आ, जो साक्ष्य प्राप्त होते हैं वो कितने साल पहले, कितने लाख वर्ष पहले, कितने हजार वर्ष पहले, तो आपके लिए यहाँ पे एनसीईआरटी क्या कहता है, कई लाख वर्ष पहले से इस नदी तट के तट पर रह रहे थे। किस नदी तट पर रह रहे थे? नर्मदा नदी के तट पर लाख वर्ष, लाख वर्ष आपके लिए यहाँ पे नर्मदा नदी के तट के आसपास लाख वर्ष से लोग रह रहे थे। और यहाँ रहने वाले लोग भाई रह रहे थे तो कुछ तो कर रहे होंगे, कोई एक्टिविटी होगी, कोई एक्शन होगा। और यही जहां पे एक्शन है, जहां पे एक्टिविटी है, वही तो हमारे लिए क्वेश्चन है। आरंभिक लोगों, आरंभिक लोगों में कुछ संग्राहक थे, क्या कुशल संग्राहक थे? कैसे थे? कुशल संग्राहक थे। ओके, कुशल संग्राहक होने के लिए बहुत जरूरी है कैसा कि अतिरिक्त उपज अगर होगी तो संग्रह होगा। यहाँ पे देखेंगे अतिरिक्त उपज होगी तो संग्रह होगा, अगर संग्रह होगा तो हमारे लिए व्यापार का कारण बनेगा। और यहाँ पे संग्रह के हमारे पास कई विधि विधान भी होंगे, कई तरीका होगा। जब हम चीजों को संग्रह कर रहे होंगे। तो हमारे पास ये कुशल संग्रह थे, इन्हें पता था कि अगर आज हमने अनाज का उत्पादन किया है तो इसे अगले कुछ सालों तक कैसे हम बचा कर रखें, इनकी इन्हें जानकारी थी। फिर हमें एक और महत्वपूर्ण बात, अगर आप ताकतवर होना चाहते हैं, कोई देश ताकतवर होना चाहता है, तो बहुत जरूरी है उसे अपने संसाधनों के बारे में जानकारी हो, हमें अपने संसाधनों की समझ हो। तो इन्हें जंगलों की विशाल संपदा, किसका संपदा, इन्हें सोर्स के बारे में परिचय था, परिचित थे। अपने भोजन, अपने भोजन के लिए जड़ों, फलों, जंगल के अन्य उत्पादों, उत्पादों, उत्पादन की प्रक्रिया का यहीं से संग्रह किया करते थे। पर ध्यान देंगे, हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भोजन में क्या है इनके पास, जड़, फल और जंगल से बहुत सारी चीजें इन्हें प्राप्त होती थी। और इस तरह से इनका ये क्या करते थे, संग्रह करते थे। क्या करते थे, संग्रह करते थे। और ये कुशल संग्रहक हैं, क्लियर है, संग्रह कर रहे हैं किसका, और ये संग्रह कर रहे हैं जड़ों का, फलों का, और ये प्राप्त कहां से कर रहे हैं, जंगलों में भिन्न भिन्न उत्पादों का। तो हमारे लिए उत्पाद, जब आप उत्पाद और उत्पादन की प्रक्रिया को आप समझ पाएंगे तो आपके लिए एनसीईआरटी समझना और आसान हो जाएगा। तो वे जानवरों का आखेट शिकार भी करते थे। तो क्या सिर्फ ये जड़ और फल और जंगलों के शाकाहारी उत्पादों के साथ ये जिंदा थे? नहीं, हमारे लिए यहाँ पे क्या होता है, ये हंटर भी थे, ये आखेटक भी थे, ये शिकारी भी थे। ये बड़ा मजेदार है, शिकारी, शिकार से भी इनका जीवन यापन होता था। नेक्स्ट स्लाइड पे चलेंगे। होप कि आपको मजा आ रहा होगा, और अपने स्टूडेंट्स प्लीज इसे नोट आउट भी करते जाएं। एनसीईआरटी को अच्छे समझेंगे, आपके लिए किसी भी लूसेंट को समझना, क्राउन को समझना, और यह सामान्य तौर पे बहुत सारे बाजार में जो आपके रेडीमेड बुक्स हैं उसको समझना आपके लिए एनसीईआरटी बेस्ड मैगजीन या न्यूज़पेपर मैगजीन या कोई बुक्स को समझना आसान हो जाता है। फिर अब यहाँ पे दोबारा एक बार चलेंगे, कहाँ पे चलेंगे, मानचित्र पे चलेंगे तो आपको समझ में आएगा। हमारे लिए एक हिस्सा, कौन सा हिस्सा, यहाँ पे ये सिंधु, ब्रह्मपुत्रा और विंध्य पहाड़ियों के आसपास दो नदी, कौन कौन सी नदी, नर्मदा और ताप्ती। नर्मदा और ताप्ती नदी के मध्य सतपुड़ा, और हमने क्या कहा, पश्चिम और पूर्व पूरब की ओर बहने वाली प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय नदी। हम इसके बारे में यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पे आप देखें क्या लिखा है, इसे ध्यान से देखेंगे तो मजा आएगा। पश्चिम की ओर, पश्चिम की ओर की कहानी है हमारे पास। क्या कहानी है?
अब तुम उत्तर पश्चिम के सुलेमान और किरधर पहाड़ियों का पता लगाओ। एक्टिव होने के लिए आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है? उत्तर पश्चिम के सुलेमान, उत्तर पश्चिम के सुलेमान, सुलेमान और किरधर पहाड़ी, दो पहाड़ी के बारे में आपसे बात कर रहा है। सुलेमान और किरधर पहाड़ी के बारे में बात कर रहा है। और अगर आप देखेंगे सुलेमान और किरधर पहाड़ी के बारे में, थोड़ा सा और इसे एक्सरसाइज कर लेते हैं इन दोनों के बारे में, फिर हम आगे चलेंगे। सुलेमान और किरधर पहाड़ी, आप यहाँ पे देखें तो काबुल नदी, ये यहाँ पे आपके लिए काबुल नदी, और आप यहाँ पे देखेंगे ये आपके लिए यहाँ पे सुलेमान किरधर, सुलेमान और किरधर, ये दो पहाड़ियों के बारे में बात कर रहा है ये। और ये ईरान के पठार का हिस्सा है। किसका हिस्सा है? ईरान के पठार का हिस्सा है। और ये हिमालय का हिस्सा नहीं है, ये ईरान के पठार का पूर्वी हिस्सा और हिमालय के के पश्चिमी हिस्सा, हिमालय का हिमालय का पश्चिमी हिस्सा, जस्ट वन, हिमालय का हिमालय का पश्चिमी हिस्सा और और यहाँ पे आप देखेंगे ये जो किरधर और सुलेमान है ये ईरान के पठार का आपका पूर्वी हिस्सा। और यहाँ पे एक तरह से आपके लिए ये जो इनका किरधर और सुलेमान का पूर्वी ढाल और हिमालय का पश्चिमी ढाल, इन ढालों के मध्य यहाँ पे आपके लिए आपके लिए एक अन्य एक प्राचीन काल में यहाँ पे हमें कई प्रकार के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। कई सारी गतिविधियां हमें सिंधु सिंधु काल की सिंधु नदियों के आसपास की गतिविधियां हमें देखने को मिलता है। फिर यहाँ पे वैदिक काल में और ये मध्य एशिया से लोगों का मूवमेंट, ये वही वो खड्ड और खाड़ियां हैं जिनके रास्ते से ये भारत की ओर, भारतीय भारतीय उपमहाद्वीप की ओर ये वैदिक काल के लोगों का मूवमेंट रहा है। यहाँ पे आगे चलेंगे, एक हिस्सा ये है। तो अगर हम यहाँ पे देखें सुलेमान और किरधर की पहाड़ियां किसका हिस्सा है? ईरान के पठार का हिस्सा है। किसका हिस्सा है? ईरान के पठार का।
सॉरी, ठंड लग चुकी है, सर्दी सा है, स्वस्थ हो। सर्वे पास आगे, आगे मंच सजना चाहिए। राज कपूर साहब 24 दिसंबर 1924 जन्म, अब रे 100 साल पहले का जन्म राज कपूर साहब। ये सो चलता रहना चाहिए, हम रहें न रहें, कहानियां चलती रहनी चाहिए। राज कपूर साहब सौ साल पहले ऐसा बना। खैर आगे बढ़ते, जहां लगभग 8000 वर्ष पूर्व स्त्री पुरुष ने सबसे पहले, तो अगर आपके एग्जामिनेशन में पूछा, क्या पूछा कि सुलेमान, सुलेमान और किरधर की पहाड़ियों के आसपास 8000 वर्ष पहले वहां के लोगों ने किसका उत्पादन शुरू किया? गेहूं, जौ। सुलेमान की पहाड़ी, किरधर की पहाड़ी, यहां पे रहने वाले लोग किसका उत्पादन करते थे? गेहूं का उत्पादन करते थे, जौ का उत्पादन करते थे। अगर आपके ऑप्शन में कोई और मिला तो आपको क्या करना है? चावल नहीं भाई नहीं, गेहूं, जौ, हाँ हाँ हाँ। तो ये पश्चिम के, पश्चिम में सुलेमान और किरधर की पहाड़ी जो कि ईरान के पठार का पश्चिमी हिस्सा है, सॉरी पूर्वी हिस्सा है, और यहाँ पे गेहूं और जौ की उत्पादन होती थी, उपजाना आरंभ हो चुका था। कहाँ उपजाना आरंभ हुआ था? सुलेमान और किरधर की पहाड़ियों के आसपास। एक अगला, एक, एक ये पहला हिस्सा हुआ। वही आप देखेंगे दूसरे हिस्से में उन्होंने भेड़, बकरी, गाय, बैल जैसे पशु, भेड़, बकरी, गाय, बैल, भेड़, बकरी, गाय, बैल जैसे पशुओं का यहाँ पे उन्होंने क्या किया? पालतू बनाना शुरू किया। क्या किया है उन्होंने? पालतू बनाना शुरू किया है। तो ये दोनों ही हमारे पास कहाँ मिलता है? सुलेमान, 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 इसे नोट आउट। और किरधर की पहाड़ी, किरधर, किरधर की पहाड़ियों के आसपास हमें क्या मिलता है? गेहूं, गेहूं और जौ के उत्पादन का हमें साक्ष्य मिलता है। इसके अलावा हमें क्या मिलता है? वहां से भेड़, बकरी और गाय बैल जैसे पशुओं को पालतू बनाने की हमें प्रमाण साक्ष्य में प्राप्त होते हैं। भारत के तीन हिस्सों में हम बात कर रहे हैं। एक हिस्सा हमारा कौन सा हो गया? पश्चिमी हिस्सा, महाद्वीप का पश्चिमी हिस्सा जो अभी फिलहाल भारत में नहीं है। और ये कहाँ पे है? अगर आप पाकिस्तान का बलूचिस्तान जाएंगे वहां पे आपको वर्तमान में बलूचिस्तान का दक्षिणी हिस्सा के आसपास आपको मिलेगा। अफगानिस्तान का, आपका अफगानिस्तान का कुछ हिस्सा ईरान के साथ लगा हुआ, और आपका पाकिस्तान का बलूचिस्तान जैसा वो क्षेत्र। और दूसरा अब हमारे पास एक कॉलम खोलता है, कौन सा? हमने पश्चिम की ओर से खोल लिया है। अब थोड़ा सा नीचे आएंगे, कहां पे आएंगे? उत्तर पूर्व में, उत्तर पूर्व में गारो तथा मध्य भारत में विंध्य की पहाड़ियों का पता लगाएं। अब आपसे एक्टिव होकर पूछ रहा है, कह रहा है कि आपको पता लगाना है किसके बारे में, गारो की पहाड़ियों के बारे में कह रहा है पता करने के लिए, गारो। और यहाँ पे क्या कर रहा है, विंध्य की पहाड़ियों के बारे में पता लगाने के लिए आपसे कह रहा है। और हम यहाँ पे जब मानचित्र में देखेंगे, मानचित्र में देखेंगे तो हमें गारो की पहाड़ियां, गारो की पहाड़ियां यूनेस्को टेंटेटिव लिस्ट का हिस्सा बनता है, यूनेस्को टेंटेटिव लिस्ट का हिस्सा बनता है कौन, ये गारो की पहाड़ी यूनेस्को टेंटेटिव लिस्ट का हिस्सा बनता है गा, गारो की पहाड़ी। फिर आपसे पूछता है एग्जाम में हंड्रेड डम फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, कहाँ मनाया जाता है आपको बताना है। या फिर ऐसे ही बहुत सारे आपके कई सारे एग्जामिनेशन मेघालय से जुड़ा हुआ क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में गारो से पूछा जाता है। तो ये आपका ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी और गारो की पहाड़ियों के बारे में, फिर यहाँ पे विंध्य की पहाड़ियों के बारे में, और फिर यहाँ पे आपके लिए किरधर और सुलेमान की पहाड़ियों के बारे में। तीन यहाँ पे आपके लिए आपसे क्लास सिक्स के पहले चैप्टर में तीन हिस्सों के बारे में वो डिस्कशन करना चाहता है। और हम यहाँ पे और इसके अलावा और विषयों पे भी ध्यान नहीं देंगे, स्पष्ट ये जितना कहता है उतना ही हमें करना है। आगे बढ़ेंगे, ये क्या कह रहा है, पता लगाओ, तो पता लगाते हैं। ये कुछ अन्य ऐसे क्षेत्र थे जहां कृषि का विकास हुआ। स्पष्ट इसने कहा, क्या कहा है कि वह तीन क्षेत्र जिसके बारे में अभी हमने पता किया, गारो की पहाड़ियां, विंध्य की पहाड़ियां और किरधर और सुलेमान की पहाड़ियां, वह तीन ऐसे क्षेत्र हैं जहां कृषि का विकास हुआ। ऐसे अन्य क्षेत्र जहां कृषि का विकास हुआ। सबसे पहले चावल, चावल का उदाहरण हमें कहां से मिलता है, विंध्य के उत्तर में स्थित वाले हिस्से में सबसे पहले चावल। देखिए अपने आप में ही आपके लिए फिर अगर आपको मल्टी डायमेंशन में एमसीक्यूज आता है तो आपके लिए बड़ा मजेदार होगा। यहाँ पे सबसे पहले चावल, चावल जाया गया, वे स्थान विंध्य के उत्तर में स्थित थे, विंध्य के उत्तर में स्थित थे। यहाँ पे आपके लिए एक मौका देता है चीजों को समझने का। फिर यहाँ पे आगे बढ़ेंगे, मानचित्र पर सिंधु तथा उसके सहायक नदियों का पता लगाने का प्रयास करें। मानचित्र पर सिंधु और उसके सहायक नदियों का पता लगाने की कोशिश करें। फिर हम अपने मानचित्र पे जाएंगे और सिंधु और उसके सहायक नदियां, वो फर्टाइल लैंड, फर्टाइल लैंड जो हमारे लिए एक बड़े क्षेत्र में उपज, एक प्राकृतिक उपज का कारण बनता है। तो हमारे लिए यहाँ पे कौन कौन सा है, आप देखें झेलम, झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलुज, ये वो नदियां हैं जो हमारे लिए आपके लिए सिंधु और उनके सहायक नदियों का एक चैनल बनता है। फिर वैसे ही आप देखेंगे गंगा और गंगा के उत्तर से दक्षिण और गंगा के दक्षिण से उत्तर में बहने वाले नदियों का आप जान सकते हैं। ब्रह्मपुत्रा, ब्रह्मपुत्रा और उनकी सहायक नदियों के बारे में जान सकते हैं। फिलहाल हमारे पास एनसीईआरटी को फटाफट समझने का अभी हमारे पास कई और टॉपिक साथ में लेकर चलना है। तो हमारे लिए आप अलग अलग बाइफर्केट करके हमारे स्टूडेंट्स इन तीनों को समझेंगे, ब्रह्मपुत्रा, सिंधु और गंगा और उसकी सहायक नदियां। और गंगा की सहायक नदियों में उत्तर से दक्षिण और दक्षिण से उत्तर में बहने वाली नदियों के बारे में फटाफट नोट बनाएंगे। किसी और क्लास में, ज्योग्राफी के क्लास में हम इस पर डिस्कशन करेंगे। हम आगे देखते हैं मानचित्र क्या कहता है। सहायक नदियों को पता लगाने का प्रयास कीजिए और वही कहता है कि सहायक नदी कौन सी, ये जो सहायक नदियां हैं, सिंधु की सहायक नदियां हैं, एक बड़ी नदी में मिल जाती है, सिंधु मिल जाती है। लगभग 4700 वर्ष पूर्व, कितने साल पहले, आज से कैलकुलेट करेंगे तो 4700 वर्ष पहले इन्हीं नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले। आप ध्यान दीजिए, नदियों के किनारे पशुओं के लिए पानी और मनुष्य के लिए भी पानी, मतलब हमारे लिए जल ये जीवन है। और ऐसे में नदी तंत्र के आसपास इंसानों का फलना फूलना, क्या होना, फलना और फूलना, क्या। फिर वही हम देखते हैं गंगा और इसकी सहायक नदियां, पहले इससे हमने देखा सिंधु और उसकी सहायक नदियां और गंगा और उसकी सहायक नदियां, ये छोटी छोटी नदियां आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों? रिफ्ट घाटी, रिफ्ट घाटी के आसपास बाढ़ की स्थिति नहीं बनती है, वहां पे पानियों का सालों भर उपलब्धता और पशुओं के लिए और इंसान के लिए वहां पे आपके लिए भरपूर मात्रा में पानी का उपलब्ध होना। सहायक नदियों के किनारे यमुना उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना एक टोंड नदी, उसकी एक सहायक नदी, या फिर चंबल नदी, क्षिप्रा नदी, ये छोटी छोटी नदियां। वैसे ही गंगा के साथ जो गंडक, बूढ़ी गंडक, सोन नदी, ये सहायक नदियां हमारे लिए वास आवास का कारण बनता है, हमारे लिए कई इतिहास के साक्ष्य हमें हमें देता है। ऐसे में छोटी छोटी नदियों के किनारे इंसानी वास का जो प्राथमिक चरण में हमें मौका मिलता है समझने का, हमारे छात्र उसे अच्छे से अपने नोट आउट का हिस्सा बनाए। दूसरा हमारे लिए मौका देता है चीजों को समझने के लिए, गंगा तथा इसकी सहायक नदी सोन का पता लगाओ। चलो जी पता लगाएंगे। हाँ, गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध, वर्तमान बिहार नाम से जाना जाता था, जरूर जाना जाता था। और यहाँ पे हमारे लिए फिर एक एक्सरसाइज करने का मौका देता है। क्या? मगध साम्राज्य के बारे में हमें यहाँ समझने का, मगध, मगध वर्तमान में जिसे बिहार, और वो यहाँ पे देखेंगे गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास, गंगा का दक्षिण, गंगा के दक्षिण का हिस्सा मगध का साम्राज्य, और यहाँ पे अगर उत्तर का हिस्सा आपका वैशाली का साम्राज्य, यहाँ पे वैशाली, यहाँ पे आपको वैशाली है और यहाँ पे क्या है, मगध है। और यहाँ पे आपके लिए क्या कह रहा है, यहाँ पे मगध, गंगा के दक्षिण में मगध साम्राज्य, राजगीर से लेकर पाटलिपुत्रा, राजगीर से लेकर, राजगीर से लेकर पाटलिपुत्रा, और ये मगध का वो क्षेत्र जिसके बारे में कहाँ पे ये महाजनपदों का वह कालखंड जब ईसा पूर्व आप 500, 400, 300 के आसपास आते हैं, एक मजबूत राज सत्ता आप अपने हाथ यहाँ पे आप देख पा रहे होते मगध के आसपास। यहाँ महाजनपदों के विकास काल, महाजनपदों के विकास का खंड आ जाता है और ऐसे में आपके लिए मगध साम्राज्य, आपके लिए एग्जामिनेशन के लिए एक विशाल साम्राज्य की स्थापना का एक आपके लिए एक बृहद हिंदुस्तान को आपको समझने का यहाँ पे मौका देता है। और ऐसे में देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्य स्थापित हो रहे थे भारत में। वही उस कालखंड में आप कई भारत के अलग अलग हिस्सों में भी क्या ऐसी ही प्रवृत्तियां देखी जा रही थी, हम इसका भी अध्ययन करेंगे अगले अध्याय में। और यहाँ पे आप देखेंगे लोगों ने सदैव उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक यात्रा की। क्या कह रहा है? उपमहाद्वीप में पूरा का पूरा उपमहाद्वीप, अगर आप देखेंगे पाकिस्तान, इधर आप देखेंगे बांग्लादेश, और यहाँ पे आप नीचे श्रीलंका, ये पूरा का पूरा जो हमारा उपमहाद्वीपीय एक, एक श्रृंखला बनाता है। हमारे पास ये जो उपमहाद्वीप का एक विशाल खंड है, भूखंड है, और यहाँ पे क्या है, ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, पहाड़ हैं, ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, पहाड़ हैं, नदी है, एक विशाल मैदानी हिस्सा है और जोखिम भरा समुद्री यात्रा है। और ये ओवरऑल ये जितने भी पैटर्न हैं हमारे पास, ये मूवमेंट जब इंसान ने अपनी सक्रियता और सक्रियता नदी नद, नदी मार्ग के किनारे किनारे, नदियों के किनारे, छोटी छोटे किनारे, हाँ, पद पद यात्रा करते हुए, और ये जैसे फिर यहाँ पर उनको कोई सहायक नदी मिलती है, फिर यहाँ कुछ दिन आवास इनका ठहराव होता है, फिर नदी पार करने के बाद फिर इनका आवास, इनका मूवमेंट, और इस तरह से ये इनका लगातार सक्रिय रहना और ये एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर इनका बढ़ना, कभी ये बढ़ते हुए ये पहाड़ों की ओर चले गए और कभी ये समुद्र की ओर चल गए, इनका गमन ये लगातार बना रहा, कभी ये ऊंचाई की ओर और कभी निम्न स्थल की ओर इनका मूवमेंट आप देख सकते हैं। खैर, हमारे पास एक एनसीईआरटी का जो हमारा चैप्टर वन का पहला हिस्सा हमारे पास यहाँ पे और समझने का मौका देता है। और जैसे ही आप देखेंगे यहाँ पे कभी अतः कभी लोग काम की तलाश में, कभी प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे, कभी सेनाएं दूसरे क्षेत्र पर विजय हासिल करने के लिए जाती थी। इसके अतिरिक्त व्यापारी कभी काफिले में तो कभी जहाजों में अपने साथ मूल्यवान वस्तु लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते थे। आप देखेंगे हमारे पास कई सारे मूवमेंट्स के इतिहास में हमारे पास अगर आप देखेंगे प्राचीन काल से ही इनका वैदिक काल में देखेंगे मध्य एशिया से मध्य एशिया से वैदिक काल में लोगों का मूवमेंट रहा है, और कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान जैसे जो अभी जो अभी नक्शे में ये देश है, वहां से ऐसा माना जाता है वैदिक काल में लोगों का मूवमेंट हुआ है। इसके संबंध में कई सारे वाद विवाद भी हैं फिलहाल हमारे लिए। इसके अलावा आप देखेंगे कई सारे लोग अन्य हिस्सों में भी नदी तंत्र को सहाय मानकर गंगा और उसके सहायक नदियों के आसपास के लोगों ने मूवमेंट किया है, और फिर ब्रह्मपुत्रा उनके सहायक नदियों के आसपास मूवमेंट किया है। वहीं आप देखेंगे ढाई हजार वर्ष पहले श्रीलंका की ओर सिंहलियों ने, जो भारत से सिंहली श्रीलंका की ओर वो गए, उनके बारे में भी आप बहुत कुछ जान सकते हैं। तो ओवरऑल इनका लगातार मूवमेंट होना कई सारे, अगर आप पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास देखेंगे आ, आ, ये जो सेना हुआ करती, इनका सराय, जैसे आप जानते हैं बेगूसराय या फिर मुगल सराय, ऐसे सराय वाले जो लोकेशन होते हैं, तो वो क्या होता था, वो सैन्य सैनिकों के लिए वो ठहराव कुछ कुछ काल, कुछ एक समय, कुछ कम समय के लिए, एक खास समय के लिए उनका वहां पे ठहरना और फिर वहां से दूसरे लोकेशन के लिए वो मूवमेंट करना। तो सैनिकों का वो स्टॉपेज हुआ करता था। जहां पे सैनिकों का ठहराव होता था उसके आसपास क्या होगा, गतिविधियां शुरू होंगी। उन एक सैन्य समूह के लिए वहां पे क्या चाहिए, भोजन चाहिए और दूसरे और गतिविधियों के लिए उनको वहां पे उत्पाद चाहिए। और ऐसे में वहां के आसपास एक बाजार का निर्माण होता है और जो बाद में उनके जाने के बाद भी भारत में अभी भी वो एक छोटे मोटे या बड़े नगर के रूप में भी हमें देखने को मिलता है। यह नगरीकरण के लिए सैन्य सैन्य समूह भी नगरीकरण को प्रोत्साहित करता था। वहीं पे आप देखेंगे इसके अलावा व्यापारियों की गतिविधियां राजस्थान, गुजरात से आपके लिए अलग अलग हिस्सों में, दुनिया के अन्य क्षेत्रों में या दूसरे और भी गुजरात से पश्चिम बंगाल तक के मूवमेंट आप आज भी आप देख सकते हैं। तो व्यापारिक गतिविधियां भी इनका वजह बनता है। वहीं आप देखते हैं मोहनजोदाड़ो और लोथल के बीच, मोहनजोदाड़ो सिंधु काल में भी आप लोथल के बीच आप एक्टिविटीज, लेन देन की प्रक्रिया को आप देख सकते हैं प्राचीन काल में भी। आज लोग यात्राएं क्यों करते हैं भाई, आज ये वही सवाल है जिसपे हम लोग अभी डिस्कशन कर रहे हैं। यात्रा क्यों करते हैं? यात्रा पर्यटन के कई सारे का धार्मिक कारण भी हो सकते हैं और सरकार के द्वारा द्वारा कई सारे प्रसाद योजनाएं चलाई जा रही हैं। तो यात्रा करने, व्यापारिक गतिविधियों के लिए, धार्मिक पर्यटन के लिए या फिर कई और गतिविधियों के लिए, मनोरंजन के लिए, तो हमारे पास जब आप मानचित्र एक को देखें, यहाँ फिर से कहता मानचित्र एक को देखें, पहाड़ी पर्वत, समुद्र और उपमहाद्वीप के प्राकृतिक सीमाओं का निर्माण करता है। हम उनके बारे में इसे जानने का आपको मौका देता है। वहीं हिंद महासागर, अरब सागर के बारे में आपको समझने जानने का मौका मिलता है। इस आवागमन ने हमारे सांस्कृतिक सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्ध किया है। क्या किया है? अगर आप अपने सांस्कृतिक विचारों को अगर आप कहीं आप जा रहे हैं तो आपका शरीर ही नहीं जाता है, आपके साथ आपका विचार भी जाता है। तो ऐसे में सरकार ने तमिल तमिल और काशी, तमिल काशी संगम नाम से एक कार्यक्रम भारत सरकार ने शुरू किया है। तमिल तमिल में दक्षिण के लोग रहने वाले काशी या उत्तर भारत की ओर और उत्तर भारत काशी के, काशी से दक्षिण की ओर जाने वाले ऐसे ये धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए तमिल काशी जैसे कार्यक्रम भी भारत सरकार के द्वारा चलाई जा रही है। और यहाँ पे सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्ध करने में भी हमारे लिए ये ये यात्राएं महत्वपूर्ण होती है। कई सौ वर्ष से लोग पत्थरों को तराशने, हाँ अगर आप पटना म्यूजियम जाएंगे, नया बिहार म्यूजियम वहां पे जाएंगे, यक्षिणी की मूर्ति मिलेगी। दीदारगंज से यक्षिणी की मूर्ति 1917 में प्राप्त हुआ था। कब प्राप्त हुआ था? 1917 में प्राप्त हुआ था। पटना पटना म्यूजियम की स्थापना कब हुई है? 1917 में हुई है। वहीं बिहार म्यूजियम की स्थापना कब हुई है? 2017 में हुई है। सब कुछ आपके लिए एकदम योजनाबद्ध है और आपको आसान तरीके से याद रखने का भी आपको तरीका और सलीका आ ही जाना चाहिए। अब यहाँ पे एक और पैटर्न खुलता है, देश का नाम, देश के नाम के बारे में आप सबको पता है। ये अभी हमारे पास अभी देखेंगे समकालीन परिप्रेक्ष्य में देखेंगे इंडिया और भारत, ये इंडिया भारत पे काफी आप डिस्कशन आप देख पा रहे होंगे आ, लगातार आ, दो अलग अलग राजनीतिक समूह द्वारा, संगठन द्वारा और इस पे चर्चा की जा रही है। तो हमारे लिए क्या वो इंडिया शब्द वाकई बेगाना है या फिर हमारे लिए भारत वो शब्द अपना है? तो हम इसका अवलोकन और विश्लेषण करेंगे कि किस रूप में इंडिया हमारा है या भारत हमारा है। तो हम इसको सम्मान देंगे। कैसे देंगे? इंडिया तथा भारत, इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द कहां से आया? इंडस से निकला। इंडिया शब्द कहां से आया? इंडस से निकला। और ये जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। इंडस यूनानी स्टाइल है और ये संस्कृत में सिंधु, संस्कृत में सिंधु और इंडस यूनानी स्टाइल। फिर आपसे क्या कहता है? अपने एटलस में ईरान, क्या ईरान, और क्या देखने के लिए कह रहा है आपसे? ईरान का पता लगाएं, ईरान का पता लगाएं। जब आप पाकिस्तान अफगानिस्तान के पश्चिम हिस्से का आप विश्लेषण करेंगे तो आपको ईरान मिलेगा और वहीं आप यूरोप, आपको यूनान जाने के लिए यूरोप आपको जाना पड़ेगा। पता लगाएं, जरूर पता लगाएंगे। और वहीं आपसे कहता है लगभग कितने साल पहले, ढाई हजार वर्ष पूर्व, कितने वर्ष पहले? ढाई हजार वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले, उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले, हाँ अगर हम इसको, ये उत्तर हुआ, ये दक्षिण हुआ, ये पश्चिम हुआ और ये पूरब हुआ। और आपसे क्या कह रहा है कि इस एंगल से आने वाले लोग, उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों, यूनानियों ने सिंधु को हिदोस अथवा इंदोस, क्या इस नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को कहा। किसको कहा? इस हिस्से को, किस हिस्से को? उत्तर पश्चिम का हिस्सा। इसने क्या कहा? कभी यूनानियों ने इसे क्या कहा? हिदोस, इंदोस। हाँ, इसका क्या था? ये ये जो भूमि प्रदेश है, ये भूमि प्रदेश को इन्होंने क्या कहा? हिदोस, इंदोस। और यही क्या हो गया? इंडिया कहा गया। इसी हिदोस इंदोस को इंडिया कहा गया।
खैर आगे बढ़ेंगे। भारत नाम का प्रयोग, भारत, एक तो हमारा यहाँ पे सवाल क्या उठ रहा था, इंडिया, इंडिया, और दूसरा यहाँ पे क्या है, भरत के नाम से, भरत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों ने एक समूह के लिए किया जाता था और इस समूह का उल्लेख संस्कृत के आरंभिक लगभग साढ़े तीन हजार वर्ष पुराने ऋग्वेद में हमें इसका प्रयोग मिलता है। प्रयोग देश के लिए होने लगा। क्या होने लगा? भरत से क्या हो गया? भारत। भरत से यह क्या, क्या हो गया? भारत। तो इंडिया और भारत हमारे लिए कोई आज की कहानी नहीं है, ये हमें, हमें प्राचीन काल से ये दो हमारे लिए ये नाम हमारे देश को सम्मान देता है ना। आगे हम और समझेंगे। नेक्स्ट हमारा स्लाइड क्या कहता है, अतीत के बारे में कैसे जाने। ओ नो, अभी वही कहानी, कैसे जाने, अतीत के बारे में जाने। इतिहास सभी ज्ञान का, ज्ञान की मां है। इतिहास को समझना हमारे लिए बहुत है। वर्ष 1924 में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया और जिसे विज्ञान के लिए दिया गया, वह विज्ञान के स्रोत आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत अच्छे। अगर आप एग्जामिनेशन को समझना चाहते हैं, आपको बहुत बैलेंस, जहाँ पे आप बैलेंस हो। देखिए मैं लगातार आपको क्लासेस में डिस्कशन फटाफट मैं करा रहा हूँ कि इससे आप कम समय में चीज़ों को अधिक से अधिक सीख पाएँ। लेकिन मैं रुक कर थम कर आपसे ये कहना चाहूँगा, जहाँ पे आपके पैर हमें वो समय महान हो, जहाँ पे हम पड़े वह जगह महान हो। ऐसे में आपको अपने बैलेंस करना चाहिए टाइम टेबल से। वो सीखने का एक बहाना देता है इतिहास। इतिहास के समझ वाले लोग इतिहास लिखते हैं, इतिहास को समझने वाले लोग इतिहास लिखते हैं। फिर हमारे लिए एक और अतीत के बारे में कैसे जाने, और ये, ये जो आपके लिए अतीत के बारे में जाने, ये तो आपके लिए क्लास सिक्स सेवन एट नाइन eleven eight twelve, या आप पीजी में हो या आप रिसर्च एक्टिविटीज कर रहे हो, आपको बार बार क्या करना होगा, जानना होगा, जानना होगा, खोजना होगा। हाँ, जहाँ पे आपकी खोज की, अरे भाई अब आप दरोगा बनना चाहते हो, पूछना होगा, हाँ, फिर वहीं आप कोई अधिकारी बनना चाहोगे, योजनाओं के बारे में आप जानोगे। केरला में कोई कार्यक्रम पहली बार शानदार तरीके से चलाई जा रही है, उसे अब यूपी और बिहार में भी आप शानदार तरीके से आप प्रारंभ करा सकते हो। एक मॉडल, एक डिजाइन को क्रॉस चेक करने के बाद फिर यहीं पे आप देखेंगे, फिर से आते हैं अतीत के बारे में कैसे जाने। अतीत की जानकारी हम कई तरह से प्राप्त कर सकते हैं। अतीत की जानकारी हम कई तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। अच्छा, हाँ करते हैं। कौन कौन सा वो तरीका होगा? पुस्तकों को ढूंढना। हाँ, यहाँ पे देखिए कितने छात्र ढूंढ रहे होते हैं। अतीत में लिखी गई पुस्तकों को ढूंढना है। ओके, कहाँ जाएंगे इसके लिए? इसके लिए हम जाएंगे अतीत के पुस्तकों को ढूँढने के लिए हमें कहाँ जाना चाहिए? अगर आप पटना में हैं तो आपको खुदाबख्श लाइब्रेरी जाना चाहिए, जहाँ पे अरबियन और फारसियन लैंग्वेज के पुराने कई सारे आपको मिल जाएँगे। इसके अलावा कई राजकीय लाइब्रेरी में भी आपको प्राचीन काल के आपको किताब, पुस्तक आपको मिल सकता है। वहीं पे आप नेशनल लाइब्रेरी आप कोलकाता भी जा सकते हैं। इसके अलावा आप दिल्ली में भी कई सेंट्रल लाइब्रेरी जा सकते हैं, मुंबई के सेंट्रल लाइब्रेरी जा सकते हैं, यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज में भी लाइब्रेरी होते हैं, बट उसके अपने मायने होते हैं। लेकिन आपके लिए यहाँ पे पांडुलिपियों का संग्रह के लिए, भारत सरकार के लिए पांडुलिपि संग्रह के लिए अलग से अलग से अलग से इंस्टीट्यूशंस हैं, अलग से उसके लिए स्कोप है, वो दिल्ली में स्थापित है। और यहाँ पे आप देखेंगे अंग्रेजी में पांडुलिपि के लिए प्रयुक्त होने वाला मैन्युस्क्रिप्ट, मैन्युस्क्रिप्ट लैटिन के शब्द मेनू से बना है। वन टू थ्री फोर क्या है? आप रेस्टोरेंट जाते हैं, आपको वहां पे क्या मिलता है? मेनू मिलता है, जिसका अर्थ हाथ है, इसका अर्थ अर्थ हाथ से निकला है। ये पांडुलिपियों का प्राय ताड़पत्रों अथवा हिमालय क्षेत्र में उगने वाले बुर्ज नामक पेड़, बुर्ज नामक पेड़ के छाल से विशेष तरीके से तैयार तैयार भोजपत्र पर लिखी मिलती है। और यहाँ पे हमने पहले ही कहा चित्र आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। और ये आपके लिए ये क्या है? आपके लिए पत्र पे लिखा हुआ ये एक पांडुलिपि है, आपके लिए मैन्युस्क्रिप्ट है, इसे आपको जाना चाहिए। ऐसे मैन्युस्क्रिप्ट प्राचीन काल में ये जो वैदिक ग्रंथ लिखे जाते थे ऐसे ही मैन्युस्क्रिप्ट्स पे लिखे जाते थे, जिसे आपको जानना चाहिए। वहीं अगर हम अगले खंड में यहाँ पे देखेंगे, इसको इसे सावधानी से देखेंगे, ये जो आपके लिए इस तरह का कॉलम बनेगा, ये आपके लिए एक डिफरेंट आपके लिए पैराग्राफ देता है। ताम्रपत्रों से बनी पांडुलिपि का एक पृष्ठ जो आप यहाँ पे देख पा रहे थे, यह पांडुलिपि लगभग 1000 वर्ष पहले लिखी गई थी, लिखी गई थी। बनाने के लिए ताड़ ताड़ के पत्तों को काटकर उनके अलग अलग हिस्सों एक साथ बांध दिया जाता था। बुर्ज पेड़ की छाल से बनी ऐसी ही एक पांडुलिपि को तुम यहाँ देख रहे हो, जो हिमालय वाले क्षेत्र से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट हम स्लाइड पे जाएंगे मेरे बच्चे।